नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में YouTube वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या होता है, इसके साथ ही आपके YouTube videos का SEO improve करके आप किस तरह से आपकी वीडियो की रैंक बढ़ा सकते हैं, इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में देखेंगे। तो इसके लिए हम एक वीडियो लाइव अपलोड करके देखेंगे। So let's start it. YouTube video upload करने के लिए सबसे पहले आपको आपके चैनल में जाना है। यहाँ पे आपको डैशबोर्ड को ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो जैसे आप डैशबोर्ड पे क्लिक करते हो तो आप अपने डैशबोर्ड पे रिडायरेक्ट हो जाते हो। तो यहाँ पे आपको अपलोड का बटन दिखेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप अपलोड पे क्लिक करते हो तो आपको आपकी फाइल सेलेक्ट करनी है। आप जिस भी लोकेशन पे आपके फाइल्स आपने स्टोर की है वीडियो फाइल्स, तो उसको आपको सेलेक्ट करना है। तो जैसे आप सेलेक्ट करके अपलोड पे क्लिक करते हो तो आपकी फाइल्स बैकग्राउंड में अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो फाइल्स है वो अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे जब तक ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाता है तब तक हम वीडियो की डिटेल्स एंटर कर सकते हैं। इन वीडियो डिटेल्स के सेक्शन में आपको सबसे पहले वीडियोस का टाइटल यहाँ पे इंटर करना है। तो मैं अभी वीडियो अपलोड करने के बारे में कुछ तो इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, तो इसमें आपका जो टाइटल है रिलेवेंट होना चाहिए। तो यहाँ पे आप YouTube SEO और how to rank और upload YouTube videos in 2022, तो इस तरह से आप एक टाइटल दे सकते हैं जो भी आपके वीडियो के रिलेवेंट है। आपकी वीडियो कुछ अलग है, आपकी टाइटल कुछ अलग है, तो आपकी वीडियो रैंक नहीं होगी। तो इसके लिए जो भी आपकी वीडियो है उसी के रिलेटेड आपका टाइटल यहाँ पे होना चाहिए। वीडियोस के टाइटल में आप कुछ हैशटैग भी ऐड कर सकते हैं। तो next part is the description of your videos. So यहाँ पे जो भी आपने टाइटल में मेंशन किया है वही चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में डालनी है। और हो सके तो आपका जो डिस्क्रिप्शन है अप टू 200 वर्ड्स या 250 वर्ड्स तक होना चाहिए। अगर आपका कुछ फेसबुक पेज है या, या कुछ इंस्टाग्राम ग्रुप है या तो फिर कोई आपका टेलीग्राम का चैनल है तो उसके लिंक आप यहाँ पे दे सकते हो। कुछ आप एफिलेट कर रहे हो, कुछ अमेज़ॉन एफिलेट से कुछ लिंक दे रहे हो कुछ प्रोडक्ट्स का, तो वो भी लिंक यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन में ऐड कर सकते हो। तो आपका description up to two fifty words, two hundred fifty words तक होना चाहिए। तो इसके बाद आपको आपके वीडियो के लिए थंबनेल सेलेक्ट करना है। कोई भी अच्छी इमेज आप थंबनेल के लिए यूज़ कर सकते हो। Next part is to select the video category. अगर आपने डिफरेंट प्लेलिस्ट बनाई है तो जो भी कैटेगरी है वीडियो की उस हिसाब से आपको प्लेलिस्ट सेलेक्ट करना है।
Next part is to select the audience. अगर आपने ये वीडियो बच्चों के लिए बनाई है तो आप एस सेलेक्ट कर सकते हो, अगर ये बच्चों के लिए नहीं है वीडियो तो आप नो सेलेक्ट कर सकते हो। तो इसके बाद आपको यहाँ पे पेड प्रमोशन, अगर आप कोई प्रमोशन करते हैं पेड तो यहाँ पे आपको क्लिक मार्क करना है। इसके बाद वीडियो का मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट आपके वीडियो के टैग्स। तो यहाँ पे जो भी वर्ड्स आपने टाइटल डिस्क्रिप्शन में मेंशन किए हैं और जो भी आपका वीडियो रिलेवेंट है, वीडियो में पूरे वीडियो में जो भी आपने वर्ड्स यूज़ किए तो वो वर्ड्स आप यहाँ पे tag as a tag use कर सकते हैं। जो भी वर्ड्स आपको रैंक करना है उसको आप टाइटल, डिस्क्रिप्शन एंड टैग में मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद आपको आपके वीडियो का लाइसेंस सेलेक्ट करना है और इसके बाद आप आपके वीडियो को कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो। और इसके बाद यहाँ पे आप comment section, allow all comments और अगर आपको डिसेबल करना है तो डिसेबल सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद वीडियो एलिमेंट्स में आपको कुछ करना नहीं है, चेक्स में आपको कुछ करना नहीं है। इन विजिबिलिटी आपको यहाँ पे सेव और पब्लिश पे क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे पब्लिक सेलेक्ट करना है। और जैसे ही आपका वीडियो 100% अपलोड हो जाता है आपको यहाँ से पब्लिश करना है। तो इस तरह से आप आपका वीडियो अपलोड कर सकते हैं, आपका जो वीडियो का रैंक है बढ़ा सकते हैं, आपका SEO इम्प्रूव कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our videos. Bye.